Hello everybody, this is Vibhuti और आज मैं समरी बताने जा रही हूँ the way of the world के Act 4 की, और इसके जो प्ले राइट है वो है विलियम Congreve. तो सबसे पहले जो एक्ट है ये लास्ट एक्ट का ही कंटिन्यूएशन है और ये एक्ट जो है लेडी विशफोर्ड के हाउस में ही होने लग रहा है। लेडी विशफोर्ड और फोइबल एंटर करते हैं। लेडी विशफोर्ड क्वेश्चन करती है फोइबल से रिगार्डिंग सर रोलैंड। वो जानना चाहती है कि सर रोलैंड आने वाले हैं तो उनके लिए सारी अरेंजमेंट और सारी चीज़ प्रॉपर ऑर्डर में है या नहीं है। तो जो फोइबल है वो कहती है कि सब कुछ ऑर्डर में है। और लेडी विशफोर्ड जो है ये जानना चाहती है कि वो कैसे दिखते हैं। तो फोइबल आंसर कह, आंसर में कहती है कि मोस्ट किलिंग वेल, मतलब वो मतलब कत्ल करने वाला लुक है उनका। तो जब लेडी विशफोर्ड होती है वो सोचती है तरीका कि सर रोलैंड आएंगे तो मैं उनसे कैसे मुलाकात करूँगी फर्स्ट मीटिंग में, क्योंकि first impression is the last impression ऐसे कहा जाता है, और वो अपना फर्स्ट इंप्रेशन सर रोलैंड के सामने बिगाड़ना नहीं चाहती। तो वो डिसाइड करती है कि वो अपने ड्रेसिंग रूम में एक काउच के ऊपर एल्बो के सहारे जो है थोड़ी ऐसे टेढ़ी होकर लेट जाएगी और अपने एक पैर को दूसरे पैर के ऊपर रखेगी और पैर को डैंगलिंग यानी हिला रही होगी आगे पीछे। और जैसे ही सर रोलैंड आएंगे वो एक मतलब सरप्राइज़ होकर कि अच्छा आप आ गए, कुछ इस तरह से उनको रिसीव करेगी। तो वो एक तरीके से जो है एफर्ट चाहती है कि वो मतलब एफर्ट ना करे, लेकिन वो एफर्ट कर रही है। चाहती है सर रोलैंड को ऐसे दिखाए कि उसने कोई ज़्यादा एफर्ट नहीं किया, लेकिन वो एफर्ट कर रही है। अब जो लेडी विशफोर्ड होती है वो ये जानना चाहती है कि उनका जो नेफ्यू है सर विलफुल विल्फ सर विलफुल, क्या उन्होंने मिलामंत से बात कर ली है, क्योंकि उसने जो लेडी विशफोर्ड ने विलफुल से कहा था कि मिलामंत से मिल लेना। तो जो फोइबल होती है वो इन्फॉर्म करती है लेडी विशफोर्ड को कि जो सर विलफुल है वो तो पार्लर में यानी बैठक जो होती है उसमें ड्रिंक कर रहे हैं। तो जो लेडी विशफोर्ड कहती है कि, तो वो फोइबल से कहती है कि तुम जो है मीलामंत को कह दो कि नीचे आ जाए और मैं वहीं पे जो है सर विलफुल को भेज दूँगी, और जब वो दोनों इकट्ठे होंगे मैं तुम्हें यानी फोइबल तुम्हें अपने पास दोबारा बुला लूँगी। जो लेडी विशफोर्ड होती है वो चली जाती है और जो मीलामंत होती है वो मिसिस फेनोल के साथ एंटर करती है। अब जो फोइबल होती है वो मीलामंत को इन्फॉर्म करती है कि जो मीराबल है वो उसका इंतज़ार कर रहा है, और लेडी विशफोर्ड ने फोइबल को कहा है यानी मुझे कहा है कि मीलामंत को और सर विलफुल को दोनों को एक अकेला छोड़ दो। तो जो फोइबल होती है वो मीलामंत से ये भी पूछती है कि क्या मैं मीराबेल को ये जाके बता दूँ कि तुम फ्री हो। तो जो अब मीलामंत होती है वो एक नेगेटिव रिप्लाई देती है और फोइबल से कहती है कि मीराबल को कहना अभी मेरे पास टाइम नहीं है, बाद में आए। फोइबल अनाउंस करती है कि जो सर विलफुल हैं वो आ रहे हैं और वो मीराबल को कहती है कि तुम बाद में आना। सॉरी, जो फोइबल होती है वो अनाउंस करती है कि जो मिलामंत को ये कहती है कि जो सर विलफुल है वो आ रहे हैं, तो क्या वो मीराबेल को कह दे कि बाद में आना। तो जो मीरा मिलामंत होती है वो कंफ्यूज सी हो रही होती है, लेकिन इन दी एंड वो कहती है ठीक है मैं उससे मिल लूँगी। किससे? मीराबेल से।
तो जो मिलामंत होती है वो मिसिज फेनोल से कहती है कि सर विलफुल को तुम एंटरटेनमेंट करो, लेकिन मिसिज फेनोल जो है वो बिल्कुल मना कर देती है। वो कहती है मुझे कोई काम है। सर विलफुल आते हैं और जो मिसिज फेनोल होती है वो सर विलफुल से कहती है कि अभी बहुत अच्छा मौका है, तुम मिलामंत से बात कर लो, एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। लेकिन जो सर विलफुल होता है वो दोबारा अपनी कंपनी जो ड्रिंक कर रहे थे वहाँ पर जाना चाहता है। तो जो मिसिज फेनल होती है वो कहती है कि सर विलफुल से कि अब तुम्हें कोई भी मोमेंट वेस्ट नहीं करना चाहिए अपना, और वो दोनों को एक कमरे में जो है बंद करके चली जाती है बाहर से। तो जो सर विलफुल होते हैं अब वो मिलामंत से बात करने की कोशिश करते हैं, लेकिन जो मिलामंत होती है वो खुद से खुद में ही कुछ बातें वर्स वर्सेस जो है खुद से ही कुछ बातें करी जा रही है, रिपीट करी जा रही है, उससे बात करने में कोई इंटरेस्ट नहीं दिखा रही। फाइनली जो मिलामंत होती है वो सर विलफुल से कहती है क्या तुम्हें मुझसे कोई बिजनेस यानी कोई काम है? वो कहता है नहीं, फ़िलहाल तो नहीं है। तो सर विलफुल कहता है कि उसे अच्छा लगेगा अगर वो उसके साथ वॉक पे जाएगी। मिलामंत कहती है कि जो वॉक है वो कंट्री का एक पास टाइम है और उसे कंट्री में कुछ ये सारी चीज़ें जो है पसंद नहीं है और जो भी इससे रिलेटेड है कंट्री से कुछ उसे ज़्यादा पसंद नहीं है। जो विलफुल होता है वो कोशिश कर रहा होता है कन्वर्सेशन को जीतने की। आ, ये कह मतलब वो कहता है कि टाउन में पीपल हैं वो पास टाइम करने के लिए वो खेलते हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं। तो वो कहती है कि मुझे टाउन भी अच्छा नहीं लगता। तो जो मिलामंत होती है वो सर विलफुल से कहती है कि अगर तुम्हें मुझसे कोई काम नहीं है तो यहाँ से जा सकते हो, मुझे छोड़ दो अकेला, कि मुझे खुद का कोई काम है। तो जो सर विलफुल होते हैं वो कमरे को छोड़ देते हैं दूसरे दरवाजे से, क्योंकि मिसिस फेनोल ने बाहर से जो पहला दरवाज़ा था वो बंद कर दिया था। तो जो अब है मीराबल की एंट्री होती है रूम में और आगे एक फेमस प्रोविस्को सीन होता है जिसमें दोनों जो है डिस्कशन करते हैं, बातें करते हैं कि उनकी अगर वो दोनों शादी करेंगे तो उसमें क्या कंडीशंस होनी चाहिए। दोनों अपनी अपनी कंडीशंस रखते हैं, दोनों अपने अपने कॉन्ट्रैक्ट्स रखते हैं कि मैं ऐसा नहीं करूँगी या आ, मैं ऐसा नहीं करूँगा, मैं ये ये करूँगा, मैं ये नहीं करूँगी। दोनों जो है शादी होने के बाद अपनी मैरिज में आज़ादी चाहते हैं। किस तरह की आज़ादी हम आगे देखेंगे। तो जो मीलामंत अपनी पहली शर्त ये रखती है कि शादी होने के बाद जो भी शादी हो जाती है, जो नाम दे देते हैं अपनी वाइफ को, dear, sweetheart, darling, joy, jewel, love, my heart, तो मेरे को इन सब नामों से मत बुलाना, मेरे को ये सारी चीज़ें नॉनसेंस लगती है और मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं है ये सारी चीज़ें, मुझे घिनौनी लगती है। मेरा स्पाउस, माय डियर, स्वीट, कुछ मत बुलाना ऐसा, मैं इन चीज़ों को कभी सहन नहीं करूँगी। और शादी होने से पहले भी और शादी होने के बाद भी दूसरी शर्त होती है जो मीला मंथ मीराबेल के आगे रखती है कि शादी होने से पहले भी, शादी होने के बाद भी, या कोई त्यौहार वगैरह जो आता है जब हमें दूसरे लोगों के साथ अटेंड करना पड़ता है, उसमें तुम मुझे ना ही कोई किस करोगे, ना ही हम दोनों टाइम पास करने के लिए किसी हाइक पार्क में घूमेंगे, क्योंकि जो लोग ऐसा काम करते हैं, मतलब हम ये नहीं दिखाना चाहते शादी होने के बाद कि फ़र्स्ट वीक में तो बहुत ज़्यादा इंजॉयमेंट हो रही है और फिर लास्ट वीक में दोनों पार्क में दिख ही नहीं रहे किसी को भी। मतलब दूसरों की नज़रों में अच्छा बनने के लिए कुछ भी नहीं करेंगे हम। हम मेरे को कंट्रोवर्सी बिल्कुल पसंद नहीं है, जो मीला मंथ होती है वो मीराबेल से कहती है। ना ही हम दोनों कहीं पर इकट्ठे घूमने जाएंगे, ना ही एक साथ खेल के दिखाएंगे किसी को, और एक त-, ऐसे तरीके से दिखाएंगे कि हम बहुत ही स्ट्रेंज है, अलग दिखते हैं और हमारी जो परवरिश है वो बहुत अच्छी हुई है। हम कुछ इस तरीके से बिहेव करेंगे, हम कुछ इस तरीके से रहेंगे जैसे हम बहुत ज़्यादा मैच्योर है और मतलब कुछ हमारी शादी जैसे बहुत पहले की हो चुकी है, मैच्योरिटी लेवल हमारा हाई हो चुका है, तो इस तरीके से जीवन व्यापन करेंगे अपना और इस तरीके से रहेंगे कि जैसे हमारी शादी ही नहीं हुई है। तो अब मीराबल जो है मीलामन से पूछता है अच्छा अभी भी और कंडीशंस है तो वो मेरे को बता दो। तो जो मीराबल होती है वो कहती है मुझे पूरी आज़ादी चाहिए, मेरी पूरी, मेरे को मेरी लाइबर्टी चाहिए, कहीं पे भी जाऊँ, किसी से भी बात करूँ, मैं नहीं चाहती कि मेरे से कोई क्वेश्चन करे कि किससे बात कर रही थी या कहाँ पर जा रही थी या को किससे लेटर रिसीव करा है, किसको मैं लेटर लिख रही हूँ। कोई भी इंटेरोगेटरीज नहीं चाहती, लोगों के होश उड़े हुए से चेहरे मैं नहीं देखना चाहती, और मैं किससे बात करूँगी किससे बात नहीं करूँगी ये सब मेरी खुद की चॉइस होगी। और मुझसे ये कोई उम्मीद मत रखना कि हमेशा मैं समझदारी की ही बात करूँगी, अगर मैं समझदारी की बात नहीं कहती उसी के साथ मेरे को एक्सेप्ट कर लो, क्योंकि जिन फूल्स यानी पागलों से मैं बात कर सकती हूँ वो तुम्हारे जानने वाले हो सकते हैं, तुम्हारे रिलेशन में हो सकते हैं, और जब भी मैं चाहूँ वो घर पे आ सकते हैं मेरे साथ डिनर करने के लिए। मैं अपने ह्यूमर में नहीं हूँ और तब भी मैं उनके साथ इंजॉय करूँगी तो मुझे कोई नहीं रोकेगा। कि मेरे जो जितना भी मेरा जो भी क्लोज सेट है वो चाहे कितना भी बड़ा हो, तुम मेरे को नहीं टोके टोकोगे इतने सारे कपड़े क्यों हैं क्यों नहीं। और अगर मैं चाय पीने बैठ रही हूँ तो तुम मुझसे पूछोगे नहीं कि मतलब ज़रूरी नहीं है मैं तुमसे पूछूँ कि चाय आकर पी लो, तुम खुद आके पी लेना। और जब भी मैं कमरे में अकेली हूँ तुम हमेशा जो है डोर को नॉक करोगे, पूछोगे पहले मैं अंदर आ सकता हूँ या नहीं आ सकता। अब मीराबेल अपनी कंडीशंस रखता है कि जब तुम मेरी वाइफ बनोगी मैं नहीं चाहता कि तुम बहुत ज़्यादा यानी बेफालतू का फैशन करो, मतलब फैशन की एक तुम गुलाम ही बन जाओ, पूरे दिन मेकअप करो। और आगे वो डिमांड करता है कि जब भी तुम मदर बनोगी मैं नहीं चाहता तुम वो मसलिन के कपड़े पहनो और अप-, पहनो और अपने हाथ में एक चाइना का फ़ैन रखो, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। मीलामंत कहती है कि मुझे तुम्हारी सारी कंडीशंस बिल्कुल हेट करती हूँ मैं, इनसे बिल्कुल पसंद नहीं आई। तो जो मीराबेल होता है वो उससे पूछता है अगर तुम एग्री करती हो तो क्या मैं तुम्हारे हाथ पर किस करके इस कॉन्ट्रैक्ट को डन करूँ। जैसे वो डिस्कशन कर रहे होते हैं तो वहाँ पर फेनोल आ जाता है, वहाँ पर मिसेस फेनोल आ जाती है।
और जो मीलामंत होती है वो मिसिस फेनोल से उसका ओपिनियन पूछती है कि क्या मैं इस डील को डन कर दूँ। मिसिस फेनोल कहती है हाँ मुझे तो लगता है तुम्हें मीराबेल से शादी कर लेनी चाहिए। फिर जो है वो फिर मीराबेल चला जाता है। अब मिसिस फेनोल जो है मीलामंत को इन्फॉर्म करती है कि जो सर विलफुल है उन्होंने बहुत ज़्यादा ड्रिंक कर ली है। जो वो जो भी सर रोलैंड को जवाब दे रहे हैं वो सिंगिंग में जवाब दे रहे हैं, गा गा कर जवाब दे रहे हैं। उन दोनों को इकट्ठा जो है लेडी विशफोर्ड ने एक साथ छोड़ा था ताकि शांति बनी रहे। तो मीलामंत जो होती है वो कहती है अगर मीराबल ने मुझे एक अच्छा हस्बैंड नहीं निकला तो वो एक लोस्ट थिंग की तरह यानी गुम हो चुकी वस्तु की तरह हो जाएगी, क्योंकि वो उसे बहुत वॉयलेंटली प्यार करती है। तो उसके बाद फिर जो मिसेस फेनोल होती है वो मतलब एक जोक के तरीके में उसे सजेशन देती है कि अगर तुम्हें मीराबेल पे कोई डाउट है तो तुम सर विलफुल से शादी कर लो। अब जो विटवुड होता है वो मतलब ड्रिंक कर कर चुका होता है तो वहाँ से आता है और लेडी विशफोर्ड से कहता है कि लेडी विशफोर्ड ने हमारी बातों को जो है आगे बढ़ने नहीं दिया। और तभी पीटुलेंट भी आ जाता है और फिर पीटुलेंट कहता है कि उसने सर जो विटवुड विलफुल थे उनके साथ जो है मेल मिलाप कर लिया और उन्हें किस भी किया है। अब वो जो होता है वो मीलामंत के पास जाता है, रूडली उसे प्रपोज करता है और दोनों जो है विटवुड और पीटुलेंट एक दूसरे को बहुत ज़्यादा इंसल्ट करते हैं। पीटुलेंट होता है वो कहता है कि वो विटवुड से फाइट कर रहा था मीलामंत के लिए और वो अब अपना रिवॉर्ड चाहता है। और वो कहता है अगर उसे उसका रिवॉर्ड नहीं मिलेगा तो मीलामंत को अपनी फ़ाइट खुद ही लड़नी पड़ेगी अगली बारी से। पीटुलेंट वहाँ से चला जाता है। मिसिस फेनोल विटवुड से पूछती है कि उसने इतनी ज़्यादा क्यों पी और कैसे पी, तो विटवुड रिप्लाई करता है।
तो वो कहता है तुम्हारा जो हस्बैंड है उसने मेरे को एडवाइस किया था, मैं एक नाइट से जो है छुटकारा पाना चाहता था इसलिए मैंने इतनी पी ली।
अब जो लेडी विशफोर्ड होती है वो सर विलफुल के साथ एंटर करती है जो कि पूरी तरह से ड्रंक था। लेडी विशफोर्ड कहती है कि उसे बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी है इस बात पे कि जो सर विलफुल है उन्होंने इतनी मतलब वाइन में बिल्कुल डूब चुके हैं। और वो पूछती है वो पूछती है क्या तुम्हें सच में ऐसा लगता है कि जो मेरी नीस है वो तुम्हें सच में जो है एंड्योर करेगी? तो वो कहती है कि एक तरफ तुम्हें जो है मीलामंत के साथ होना चाहिए था, उससे बातें करनी चाहिए, लेकिन तुम ऐसा ना करके पूरा शराब के नशे में धुत हो। फिर सर विलफुल कहते हैं, मतलब गाती हुई आवाज़ में कहते हैं क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ड्रंक थे कि अगर आप चाहते हैं कि मैं मीरा मीलामंत से शादी करूँ तो मैं कर लूँगा। अब जो मीलामंत और मिसिस फेनल होती है दोनों वहाँ से चली जाती है ये कहते हुए कि सर विलफुल में से बहुत ज़्यादा टेरिबल स्मेल आ रही है।
अब जो लेडी विशफोर्ट है उसको नहीं पता कि क्या किया जाए तो उसके बाद वो एडवाइस करती है कि ये ट्रैवल करता है और ये फिट नहीं है एक क्रिश्चियन कॉमनवेल्थ में रहने के लिए। अब फोइबल एंटर करता है और कुछ विस्पर करता है लेडी विशफोर्ट के कान में और वो कहता है कि जो सर रोलैंड है वो इम्पेशेंट हो रहे हैं बहुत ज़्यादा, उनसे अब सब्र नहीं हो रहा। जो लेडी विशफोर्ट होती है वो विटवुड को कहती है कि सर विलफुल को आ, मतलब कहीं और ले जाओ और इन पर नज़र रखना। वो दोनों यहाँ वहाँ से चले जाते हैं और फिर जल्दी एंट्री होती है वेटविल की, जो कि सर रोलैंड बना हुआ है। फिर जो लेडी विशफोर्ड होती है वो सबसे पहले माफ़ी मांगती है, अपोलोजाइज़ करती है उसकी रूडनेस के लिए और फिर पूछती है क्या हम अपनी शादी को एक या दो दिन के लिए डिले कर सकते हैं for the sake of decorum, सारी चीज़ें अच्छे से हो जाए, मतलब शर्मिंदगी ना महसूस करनी पड़े किसी को। तो जो सर रोलैंड होते हैं वो कहते हैं नहीं ऐसा नहीं कर सकते, अगर तुम ऐसा करोगी तो तुम मेरा दिल तोड़ दोगी एक तरीके से और मतलब मैं मर जाऊँगा।